अखिर भार्तिय गांगर्स कमेटी का विश्वास श्री भुबिन गुरा जी के उपर है भुबिन गुरा जी ये असाम प्रदेश के अध्यक्ष रहेंगे अब ये एक तरह से कन्फूजन पैदा करने के लिए ये इस तरह के कोई कुछ चैनल भी चलाते रहते हैं सोशल मीडिय के इंदर भी चलाते रहते हैं लेकिन ये काम है अखिल भारते कांगर्स कमीटी का ना कि फेस्बुक का और ना किसी चैनल का तो हमारा जो कारेशेत्र है वो हम IICC करती है तो ये ब्रहमित ना हो इससे इससे कन्फूजन कोई पैदा नहीं हो इस बात को मैं आप सबों के सामन सब्सक्राइब आठ तारी को एक बहुत एहम बैठक अखिल भारते कांगर्स कमीटी के दफ्तर में तीन बजे होने वाली है जिसकी अध्यक्षता हमारे मानिये राष्टे अध्यक्षी मरेकरविन खर्गे साब करेंगे उस बैठक के अंदर श्री राहुल गांदी जी रहें अब इतक असाम के अंदर कॉंग्रिस ने क्या काम किया है उसके उसके उपर चर्चा होगी और आगे की हमारी क्या स्ट्राटेजी यह वोने वाली है अखिल भार्ते कांगर्स कमीटी का विश्वास श्री भूबिन बौरा जी के अपर है लुबिन बौरा जी ए असाम प्रद लेकिन ये काम है अखिल भारते कांगरेस कमिटी का ना कि फेस्बुक का और ना किसी चैनल का तो हमारा जो कारेशेत्र है वो हम IICC करती है तो ये ब्रहमित ना हो इससे इससे कन्फूजन कोई पैदा नहीं हो इस बात को मैं आप सबों के सामने स्पश्च करना हूँ आठ तारीक को एक बहुत एहम बैठक अखिल भारते कांगरेस कमिटी के दफ्तर में तीन बजे होने वाली है जिसकी अध्यक्षता हमारे माननिय राष्टे अध्यक्षी मलिकर्जिन खर्गे साथ करेंगे उस बैठक के अंदर श्री राहुल गांदी जी रहेंगे अभी तक असाम के अंदर कांगरेस ने क्या काम किया है उसके उपर चर्चा होगे और आगे की हमारी क्या स्ट्राटेजी है वो होने वाली है अखिर भारते कांगरेस कमिटी का विश्वास श्री भुबिन गौरा जी के उपर है भुबिन बोरा जी गी असाम प्रदेश के अध्धेक्ष रहेंगे अब ये एक तरह से confusion पैदा करने के लिए ये इस तरह के कोई कुछ चैनल भी चलाते रहते हैं सोशल मीडिया के दर भी चलाते रहते हैं लेकिन ये काम है अखिल भारते काम इस कमिटी का ना की फेस्बुक का और ना किसी चैनल का तो हमारा जो कारेशेत्र है वो हम एसी सी करती है तो ये भ्रमित ना हो इससे इससे कन्फुजन कोई पैदा नहीं हो इस बात को मैं आप सबों के सामने स्वश्च कराऊ आठ तारीक को एक बहुत एहम बैठक अखिल भारते काम इस कमिटी के दफ्तर में तीन बजे होने वाली है जिसकी अध्यक्षता हमारे मान्ये राष्टे अध्यक्षी मरीकर जिन खर्गे साथ करेंगे उस बैठक के अंदर श्री राहूर गांदी जी रहेंगे